फ्रांस की सड़कों पर हिंसा और आगजनी हो रही है फ्रांस की सड़कों पर हो रही हिंसा में पूरी दुन्या को बेचैन करकर रख दिया है चुनाव नदीजों को लेकर पब्लिक का गुस्सा इसकदर भड़का है कि राश्पती इमैनुएल मैंक्रो बड़ा फैसला लेने क के लिए मजबूर हो गए हैं कि सड़कों पर आगजनी है कि गुस्से से भड़की होई पप्ले भीड को कंट्रोल करने के लिए आसू गैस के गोले छोड़ती पुलेस ये हाल है दुनिया के खुबसूरत देशों में से एक फ्रांस का और इन तस्वीरों के तीछे है वहां की राजने तिक हाला जो वहां हुए चुनाओ के बाद अचानक बदल गए हैं इनके यद्ध और घाजा में चल रही बंबारी और हजारों लोगों की मौत के बीच फ्रांस में क्या हुआ फ्रांस क्यूं जलने लगा फ्रांस जो यूरोपियन यूनियन का एक बड़ा देश है वहां इस वक्त जबरदस्त राजनेती खल चल हो रही है ब्रेटन की सत्ता बदलने के बाद जनता ने फ्रांस में भी तखता पलट कर दिया है फ्रांस में रविवार को हुए आम चुनाओं में राश्रपती एमानुवल मैक्रों की पार्टी हार गई चुनावी आंखणों के मताबिक कुल 577 सीटों पर मतदान हुआ इन में से वामपंथी न्यू पॉपलर फ्रंट गडबंधन को 182 सीटे मिली दूसरे नंबर पर एमानुवल मैक्रों की रेनेसा पार्टी रही रेनेसा सिर्फ 163 सीटे ही जीत पाई जबकि दक्षट पंथी नैशनल रैली गडबंधन को 143 सीटे मिली है तीनों बड़े दलों में से किसी को भी बहुमत हासिल नहीं हुआ है फ्रांस में बहुमत के लिए 289 सीटे जीतना ज़रूरी है किसी भी पार्टी के पास बहुमत नहीं है तो ऐसे में फ्रांस में गडबंधन सरकार के अलाबाग कोई रास्ता नहीं है नतीजे जैसे ही आए फ्रांस में हिंसा भड़क उठी फ्रांस के इस्थानिय मीडिया के मुताबिक बामपंथी गडबंधन को ज्यादा सीटे मिलनी के वज़े से राजधानी पैरिस समेथ पूरे देश में हिंसा भड़क गई नतीजे आने के बाद प्रदर्शनकारी सरकों पर उतर आये और हिंसा शुरू कर दी कई वीडियो में प्रदर्शनकारीों को सरकों पर आग लगाते और उपद्रव करते हुए देखा गया हिंसा को देखते हुए देश भर में पुलिस को तैनात कर दिया गया फॉक्स न्यूस की रिपोर्ट बताती है कि हालात गंभीर है प्रदर्शनकारी हिंसा करने जड़्पों के बीच कई जगए पर पॉलिस ने आसू गयस का इस्तिमाल किया है फ्रांस के प्रधान मंत्री ने दिया इस्तीफा चुनाओ के नतीजे आने के बाद हार की जिम्मेदारी लेते हुए प्रधान मंत्री गैब्रियल अट्टल ने इस्तीफे की बेश कशकी लेकिन ग्रैबियल अट्टल तब तक प्रधान मंत्री बने रहेंगे जब तक कोई और फ्रांस का पी-म नहीं बन जाता ग्रैबियल अटल ने कहा कि हमारे पास बहुमत नहीं है आखिर ये सब क्यों हुआ अब वो सुने फ्रांस की मीडिया के मुताबिक फ्रांस की दक्षन पंथी पार्टी नैशनल रैली यानी एनार के लोग सड़क पर आ गए और प्रदर्शन करने लगे इस दोरान पोलिस ने सेंट्रल पैरिस में लोगों पर आंसू गैस के गोलिदा गे जिसमें कई लोग खायल है दरसल जब 30 जून को देश में आम चोनाओ हुए थे तो दक्षन पंथी पार्टी नैशनल रैली एनार को सबसे जादा 35.15 प्रतिशत वोट मिले जिसके बाद अनुमान था कि पार्टी को 230 से 280 सीटे मिल सकती है लेकिन जब नतीजे आये तो ठीक इसका उल्टा हो गया अब एक बार फिर देखिए कि किस पार्टी को कितनी सीट मिली है फ्रांस के ग्रे मंत्राले ने सोमवार को जो आकड़े जारी किये हैं उसके मुताबिक कुल 577 सीटों में से एन फपी यानि वामबंथी न्यू पॉपलर फ्रंट गडबंधन को 182 सीटे मिली जबकि दूसरे नंबर पर मैक्रों की पार्टी रेनेसा पार्टी रही रेनेसा क वो 163 सीटे मिली दक्षिन पंथी नाशनल रैली एन आर गडबंधन को 143 सीटे ही मिली जिसको कुल 35.15 प्रतिशत वोट मिले थे नाशनल एसेम्बली में बहुमत के लिए किसी भी पार्टी को 289 सीटें जीतना जरूरी है ऐसे में अब किसी भी पार्टी के पास बहुमत नहीं है वाम पंथी कडबंधन में सबसे बड़े समों का नेत्रे तो जीन लियोक मेलेंचन कर रहे हैं अब सवाल है कि कैसे बनेगी सरकार फ्रांस में कई कमिनिस्ट पार्टियां अनबोर्ट, LFI, सोचलिस्ट, ग्रीन्स और कमिनिस्ट ने मिलकर एक नया अलाइन्स तयार किया है न्यू पॉपुलर फ्रंट और यही गडबंधन चुनाओं में सबसे जादा सीटे जीतने में का वष्ण पॉपुलर फ्रंट के बाग दूसरी बड़ी पार्टी है और तीसरी पार्टी है एन। जो धुर दक्षन पंधी विचार धारवाली पार्टी है। ऐसे में अगर न्यू पॉपॉलर फ्रंट सरकार बनाने के लिए आगे भी बढ़ता है तो एन। इनداर पार्टी क के घजा पर किये जा रहे हमलों के खिलाफ हैं जबकि नैटो देश होने के नाते फ्रांस खुल कर इसरेल के साथ खड़ा है इसलिए एक देश के नाते फ्रांस अब चौराहे पर खड़ा है पूरी दुनिया को लग रहा है कि मैक्रों का दाओ उल्टा पड़ गया है लेकिन क् फ्रांस में इस चुनाव से पहले भी गड़बंधन की सरकार चल रही थी सरकार का कारेकाल 2027 में खत्म होना था लेकिन यूरोपीय संग में बड़ी हार के कारण राश्रपती मैक्रों ने संसत भंग कर दी कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक गड़बंधन की सरकार होन भंग कर दिया था ताकि पूर्ण वहुमत हासल किया जा सकते लेकिन चुनाव के नतीजों से मैक्रों खुद के दाओं से ही चित होते देख रहे हैं क्या फ्रांस की वामपंथी पार्टियों के बीच भी बंटवारा हो गया है पिछले कुछ महीनों से फ्रांस में वामपंथी विचारधारा वाली पार्टियों में विभाजन देखने को मिला है खासकर 7 अक्टूबर के बार इसरेल पर हमास के हमले के बार फ्रांस अन्बोड की दूसरी उदारवादी वामपंथियों द्वारा संघर्ष पर उसके रुख के लिए तीखी आलोचना की गई है कट्टर वामपंथी नेताओं ने हमास के साथ इसरेल के युद्ध की कड़ी निंदा की है और उस पर फिलिस्तीनियों के खिलाफ नर्ज संघार करने का आरोप लगाया है उन पर यहूदी विरोधी होने के आरोप लगे हैं जिससे उन्होंने साफ इंकार किया है